1975 में रिलीज़ हुई फ़िल्म धर्म करम। इस फ़िल्म के एक गीत जो आज भी हर कोई याद करते हैं और वो है, एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएँगे प्यारे तेरे बोल। इस गीत को मजरूह सुल्तानपुरी जेल में रहते हुए राज कपूर को कैसे लिख के दिए थे? राज कपूर ने उनको कितने पैसे दिए थे? 1949 में लिखा यह गीत राज कपूर ने 1975 तक क्यों संभाल के रखा था? आज हम यही सब बातें करेंगे, लेकिन सुनने के लिए आप लोगों को पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। हिंदी फ़िल्म के मशहूर गीतकार और शायर मजरूह सुल्तानपुरी को 1949 में जेल जाना पड़ा था, क्योंकि वो कम्युनिस्ट ग्रुप में ज्वाइन कर लिया और पंडित जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ एक पोएम लिख दिया। इनका पूरा ग्रुप, जिसमें बलराज साहनी भी थे, साहिर लुधियानवी भी थे, कैफ़ी आज़मी थे, कृष्ण चंद्र वगैरह, ये सब लोग थे। सब लोग अरेस्ट हो गए। तो सबको बोला कि लिख के दो आप माफ़ीनामा, छोड़ देंगे, आइंदा नहीं लिखना फिर। तो सबने लिख के दे दिया और सब छूट गए, सिवाय मजरूह साहब, क्योंकि वो बहुत जिद्दी आदमी थे। उन्होंने कहा, मैं क्यों माफ़ी मांगूं? ये जमहूरियत मतलब डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में हर किसी को अपने ख़यालात का इजहार करना उसका वो हक होता है जो मैंने इस्तेमाल किया। तो उनको कहा कि फिर आपको जेल हो जाएगी। तो उन्होंने कहा, ठीक है, डाल दो जेल में। फिर मजरूह सुल्तानपुरी मुंबई के आर्थर रोड जेल में दो साल के ऊपर रहे। जेल में उन्होंने लिखा, रोक सकता हमें जिंदानी बला क्या मजरूह, हम तो आवाज़ है दीवारों से छन जाते हैं। जिंदान कहते हैं कैद खाना और बला कहते हैं मुसीबतें, यानी कैद खाने की मुसीबतें। हम तो आवाज़ है दीवारों से पार हो जाएँगे।
एक तरफ़ मजरूह साहब को कैद खाने की मुसीबतें झेलना पड़ा तो दूसरी तरफ़ उनके परिवार को काफ़ी हद तक आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ा। मजरूह साहब को आर्थिक तौर पर मदद करने के लिए काफ़ी लोग आए, लेकिन उन्होंने मना करके सबको निराश किया। उसी दौरान जेल में उनकी मदद करने के लिए एक फरिश्ता आए। वो और कोई नहीं, वो थे शोमैन राज कपूर। सबसे मदद लेने से तो इनकार कर ही दिया था, इसलिए राज साहब ने आर्थिक तौर पर मदद करने के लिए एक तरकीब निकाला, जो मजरूह साहब नहीं समझ पाए। उन्होंने मजरूह साहब को हज़ार रुपया दिया और बोले, मजरूह साहब, मुझे दो गाना लिख के दीजिए। उस वक्त तीस चालीस रुपया मिलते थे तो हज़ार रुपया बहुत बड़ा रकम था, जो मजरूह साहब के परिवार को इस मुश्किल घड़ी में बहुत ही काम आया। ज़िंदगी के आखिरी समय तक उन्होंने ये बातें दोहराया था। राज साहब के कहने के मुताबिक मजरूह साहब ने दो गाने लिख दिए। उसमें से एक था यही गाना, एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएँगे प्यारे तेरे बोल। यानी तुम्हारे जो अच्छा बोल है वही रह जाएँगे। इस गीत की हर लाइन दिल की गहराइयों में उतर जाती है। इसीलिए राज कपूर ने बहुत ही संभाल कर रखा और 26 साल के बाद धर्म करम पिक्चर के लिए महान गायक मुकेश साहब से गवाया, जिन्हें राज कपूर की आवाज़ भी कहा जाता है। फिर मुकेश के आवाज़ में बन गया एक मधुर और सदाबहार गीत।